चलिए तो आज चर्चा होगी एमओआई समीकरण पर। जी हाँ, वही एमओआई समीकरण जिस एमओआई समीकरण की वजह से लालू प्रसाद यादव मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठे, राबड़ी देवी मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठी और एक समय के लिए Tejashwi Yadav भी उप मुख्यमंत्री की कुर्सी पर एमओआई समीकरण की वजह से ही बैठे थे। पहली बार वो विधायक भी एमओआई समीकरण की वजह से ही बने। पहली बार लालू प्रसाद यादव विधायक और सांसद भी एमओआई समीकरण की वजह से ही बने थे। एमओआई समीकरण क्या है? एमओआई समीकरण है यादव और मुसलमानों का समीकरण। लालू प्रसाद यादव जब राजनीति में आए तो उन्हें लगा कि एक समीकरण को अपने साथ लेकर चलना पड़ेगा, एक खास समीकरण का नेता बनना पड़ेगा, तब जाकर हम Bihar पर राज कर सकते हैं। और उन्होंने चुना कि मुसलमान और यादवों की जोड़ी अगर हम लेकर इनको आगे बढ़ते हैं तो हम बहुत आगे जाएंगे, और ऐसा हुआ भी। लालू प्रसाद यादव एक राजद को इस तरीके से बना चुके थे कि वो एमओआई समीकरण के साथ आसानी से चल सकता था। लेकिन हुआ क्या, एमओआई समीकरण ज्यादा दिन तक नहीं रहा। उनके बेटे आए Tejashwi Yadav, तो Tejashwi Yadav ने एक नए राजद की शुरुआत की, एक नए राजद की नींव उन्होंने रखी और उन्होंने कहा कि एमओआई समीकरण से नहीं बल्कि बाप समीकरण से आगे बढ़ते हैं, मतलब माई नहीं बाप समीकरण से आगे बढ़ते हैं और अब सबको साथ लेकर चलते हैं। इसमें उन्होंने मुसलमानों को आधे रास्ते में ही छोड़ दिया। उन्होंने तो कहा कि हम सबको साथ लेकर चलेंगे, लेकिन मुसलमानों के साथ वो ज़्यादा दिन तक नहीं चल पाए। आधे रास्ते में ही उन्होंने मुसलमानों का साथ छोड़ दिया और मुसलमान अकेले हो गए। इस कदर अकेले हुए कि एक तरफ उनके लिए कुआं थी और एक तरफ खाई और बीच में पतली रस्सी, और उस पर उनको चलना था। एक तरफ वो भाजपा के साथ जा नहीं सकते हैं और दूसरी तरफ जो उनके साथ थे उन्होंने उनका साथ छोड़ दिया और अब मुसलमान अकेले हो गए हैं। इस कदर अकेले हुए हैं कि वो निर्दलीय को अपना मत दे रहे हैं। और मुसलमानों को जिस तरीके से सिर्फ और सिर्फ इसलिए साथ रखा गया कि वो दरी बिछाएंगे, उनके साथ हम टोपी पहन लेंगे तो वो वोट देंगे, उनकी संख्या अधिक है, अब उनको मनाने के लिए इफ्तार पार्टी मना लेंगे, घर पर हम टोपी पहनकर एक मौलवी साहब को बुला लेंगे और उनके साथ बैठकर ईदी मना लेंगे और उसके बाद हम कहेंगे कि हम मुसलमानों के सबसे बड़े नेता हैं और मुसलमान हमें वोट दे देंगे। तो जाति आधारित जनगणना के बाद मुसलमानों के अंदर एक अलग से भाव आया है और ये भाव ये है कि आप मेरे साथ टोपी पहनिएगा तो हम आपको वोट नहीं देंगे, बल्कि हमें राजनीतिक हिस्सेदारी भी चाहिए और उस राजनीतिक हिस्सेदारी के लिए अब मुसलमान खुलकर विरोध भी कर रहे हैं। मुसलमान कह रहे हैं कि आपको मिला 23 सीट और उस 23 सीट में से आपने हमें दिया मात्र दो सीट, यादव की संख्या हमसे कम है और उन्हें मिला आठ सीट, तो इसमें न्याय कैसे हुआ? आपने कहा था कि जाति आधारित जनगणना हमने कराई है और जाति आधारित जनगणना के अनुसार जिसकी जितनी संख्या भारी उसे मिलेगी उतनी हिस्सेदारी वाली बात आपकी कहाँ गई? और इसी बात पर मुसलमान राजद से नाराज हुए और अब मुसलमान अपने अपने क्षेत्र में उस सांसद को देख रहे हैं जिससे उनको जरूरत है। जैसे purnia में उन्होंने pappu yadav को मत दिया, siwan में वो heena shahab के तरफ देख रहे हैं, आपको Nawada में वो राजबल्लभ परिवार के तरफ देख रहे थे। इसी तरीके से चारों तरफ मुसलमान जो हैं वो राजद से अपनी दूरियां बना रहे हैं। और siwan की अगर बात करें तो heena shahab ने राजद का साथ बस इसलिए छोड़ा है कि उनको पता है कि मुसलमान यादव को एक्सेप्ट कर लेता है, लेकिन यादव जो है वो मुसलमान को एक्सेप्ट नहीं कर पाता है। एमआई समीकरण से हम साथ चलते हैं, हमने हमेशा एक यादव को मुख्यमंत्री बनाया है, हमने हमेशा एक यादव के बेटे को विधायक बनाया, उप मुख्यमंत्री बनाया, लेकिन उस यादव ने हमें क्या दिया? कुछ नहीं दिया। और मुसलमानों को ये चीज बखूबी मालूम है और इसीलिए अब मुसलमान बगावती तेवर अपना रहे हैं। मुसलमान ये कह रहे हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए हम आपको वोट नहीं देंगे, और तब तक नहीं देंगे जब तक आप हमारे हिस्से की बात ना करें, हमें हिस्सेदारी ना दे, तब तक हम आपको वोट नहीं देंगे। और देखिए, हिस्सेदारी की अगर बात करें तो सबसे अधिक अगर हिस्सेदारी किसी को मिल रही है Bihar की राजनीति में तो वो यादव हैं, उसके बाद कुर्मी है, कुशवाहा है, यही लोग तो Bihar की राजनीति पर राज कर रहे हैं। बाद बाकी लोग अभी भी दरी बिछाने का काम करते हैं, अभी भी सिर्फ और सिर्फ वोटों में उनकी गिनती होती है कि ये वोटर हैं ना कि ये नेता हैं। उनकी गिनती आज भी वोटरों के तौर पर होती है। और इसीलिए मुसलमान इस बार ऐसा माहौल बना रहे हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए राजद को वोट नहीं देंगे, भाजपा को भले ही नहीं देंगे क्योंकि बदनाम है, अगर वोट उधर करेंगे भी तो भाजपा कहेगी कि हमें वोट नहीं देते हैं। ऐसे भी भाजपा हिंदू मुस्लिम कर रही है, उन्हें मुसलमानों का वोट नहीं चाहिए। लेकिन मुसलमान अब विकल्प ढूंढ रहे हैं कि हमारे लिए सही विकल्प क्या है, क्योंकि कांग्रेस भी उनके बारे में नहीं सोच रही है, क्षेत्रीय पार्टी भी उनके बारे में नहीं सोच रही है, तो एक विकल्प होना चाहिए। असदुद्दीन ओवैसी भले ही उनके बारे में सोचते हैं, लेकिन उन्हें भाजपा के बी टीम की तरह देखा जाता है। तो फिर विकल्प क्या है? विकल्प के तौर पर आज भी मुसलमान नोटा का प्रयोग कर रहे हैं, निर्दलीय उम्मीदवार को वोट कर रहे हैं, बल्कि वहां के क्षेत्रीय उम्मीदवार को वोट वो नहीं कर रहे हैं। क्षेत्रीय पार्टी के उम्मीदवार हो या फिर केंद्रीय पार्टी के उम्मीदवार, किसी को वोट नहीं कर रहे हैं, या तो वो नोटा को वोट कर रहे हैं या तो फिर निर्दलीय को कर रहे हैं। तो अब आगे देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही, बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.